Hello friends, Bright E-Learning के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि इनकम टैक्स की साइट पे आप अपने पैन कार्ड को कैसे रजिस्टर कर सकते हैं, मतलब इनकम टैक्स के लॉगिन आईडी और पासवर्ड आप कैसे जनरेट कर सकते हैं, इसका कंप्लीट प्रोसेस यहाँ पे देखेंगे। इसके लिए सबसे पहले गूगल के अंदर आपको लिखना है income tax dot G O V dot in और लिखने के बाद एंटर प्रेस करके फर्स्ट पेज आता है home page income tax department, यहाँ पे क्लिक करना है और राइट साइड में लॉगिन और रजिस्टर आ रहा है तो आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है और यहाँ से रजिस्टर करेंगे। रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप पे दो ऑप्शन यहाँ पे दे रखा है, पहला टैक्स पेयर दे रखा है, अदर दे रखा है, तो आपको टैक्स पेयर सेलेक्ट करना है। इसके बाद पैन नंबर लिखना है और पैन नंबर लिखने के बाद यहाँ वैलिडेट पे क्लिक करना है। तो हम यहाँ पे पैन नंबर लिख रहे हैं, वैलिडेट पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ आगे की स्टेप खुल गई। यहाँ पे आ रहा है please confirm if you want to register app individual tax payer. तो हम नॉर्मली जो व्यक्ति होता है इंडिविजुअल होता है, तो यहाँ आपको यस करना है और कंटिन्यू वाले टेप पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू वाले टेप पे क्लिक करने के बाद यहाँ last name, middle name, first name, date of birth, gender और रेजिडेंस है, तो रेजिडेंस करना है और आपका complete name, first name, last name, middle name जो है, date of birth, gender select करके कंफर्म करना है। इसके बाद सेकंड डिटेल्स यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल आती है जिसमें मोबाइल नंबर आता है, मेल आईडी आती है और आपका कंप्लीट एड्रेस आता है। मोबाइल नंबर लिखने के बाद यहाँ आपको सेल्फ सेलेक्ट करना है, मेल आईडी के बाद सेल्फ सेलेक्ट करना है, आपका जो कंप्लीट एड्रेस है वो यहाँ पे आपको फिल कर देना है पिन कोड सहित। और इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। जैसे कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो मोबाइल नंबर, मेल आईडी जो दी है उस पे जाएगा ओटीपी और वो ओटीपी यहाँ पे फिल करके कंफर्म कर देंगे। ओटीपी फिल करके कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक कर दिए। इसके बाद बेसिक इन्फॉर्मेशन, कॉन्टैक्ट डिटेल आ गई है। अगर मान लो कुछ एडिट करना हो, मान लो इन्फॉर्मेशन सही नहीं हो तो आप अभी भी एडिट कर सकते हो। इसके बाद जैसे ही आप कंफर्म हो जाओ तो कंफर्म वाले टैब पे क्लिक करना है। तो हमारी डिटेल सही है, हम यहाँ कंफर्म वाले टैब पे क्लिक करते हैं और यहाँ सिक्योर योर अकाउंट और यहाँ पे आपको पासवर्ड जनरेट करना है। पासवर्ड जनरेट करने के लिए कुछ कंडीशंस दे रखी है, वो कंडीशन आपको यहाँ पे पढ़ना है। इसके बाद पासवर्ड लिखना है, पासवर्ड लिखने के बाद अगेन कंफर्म पासवर्ड करना है और यहाँ सेट योर प्रेफरेंस यहाँ पे दे रखी है, वो डिटेल आप यहाँ लिख सकते हो। इसके बाद रजिस्टर पे क्लिक करना है। रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो रजिस्ट्रेशन सक्सेस हो गया, रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली लिखा हुआ गया, thank you for registration with e filing, your transaction ID number यहाँ पे आ गए। अगेन आपको प्रोसीड टू लॉगिन वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे अगेन पैन नंबर आपके लॉगिन आईडी हो गई, पासवर्ड अभी जो आपने जनरेट किया वो पैन नंबर लिख के कंटिन्यू करेंगे। अगेन यहाँ पे क्लिक करके पासवर्ड लिखेंगे और लॉगिन कर लेंगे। तो हमने यहाँ आईडी पासवर्ड लिख के लॉगिन कर लिया, तो हमारा जो आईडी पासवर्ड से सक्सेसफुली लॉगिन हो गया है। तो इस प्रकार से आप इनकम टैक्स आईडी और पासवर्ड जनरेट कर सकते हैं। Thank you for watching, bye bye.